Good evening everybody, welcome back to my channel once again and I hope you all are doing great. So are we going to witness the World War 3? Well, इस बात का डर सबको है और सब यही प्रे कर रहे हैं कि शायद ऐसा ना हो, because अगर ऐसा हुआ तो बहुत ज़्यादा सिचुएशन वर्स्ट हो सकती है ग्लोबली भी एंड ऑब्वियसली हमारी कंट्री पे भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ सकता है इसका। सो let's see क्या होता है और क्या खबर आती है। अभी तो फ़िलहाल रशिया और यूक्रेन की स्थिति बहुत ज़्यादा गंभीर है, यूक्रेन की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है और अभी रिसेंटली ही न्यूज़ आई है कि जो कीव है, मतलब Kyiv is the capital of Ukraine, वहाँ पे भी रशिया ने अटैक कर दिया है और शायद आज रात तक या कल शाम तक कीव पे पूरा कंट्रोल होगा रशिया का। तो सिचुएशन तो बहुत ज़्यादा वर्स्ट है एंड जो यूक्रेन के प्रेसिडेंट हैं उन्होंने रिक्वेस्ट भी की है अदर कंट्रीज से कि अगर कोई उनकी हेल्प कर सकता है तो, and they are also ready to provide weapons, but उनको मदद चाहिए because they are not able to defend Russia. और उसमें एक और बात यह है कि जो यूक्रेन के प्रेसिडेंट हैं उन्होंने ये क्लियरली ऑफिशियल स्टेटमेंट दी है कि वो सिर्फ 96 आवर्स के लिए रशिया को कंट्रोल होल्ड पे रख सकते हैं, उसके बाद उनकी मिलिट्री उन रशिया को होल्ड नहीं कर पाएगी और शायद रशिया पूरी तरह से टेक ओवर कर ले यूक्रेन को। तो देखते हैं अभी क्या होता है और शायद सारी कंट्रीज़ मिलके, मतलब नाटो की भी मीटिंग होने वाली है, तो कुछ ऐसे सॉल्यूशन पे आए जिससे ये वॉर रुक जाए। Because अभी यूक्रेन के प्रेसिडेंट ने एक और स्टेटमेंट दी है कि अराउंड 140 लोगों की डेथ हो चुकी है यूक्रेन में एंड अराउंड 400 के आसपास आर सीवियरली इंजर्ड। तो let's see. और वेल uh, जो भी ग्लोबल सिचुएशन हो, लेकिन हमें तो अपना काम करना पड़ेगा। तो will see the market according and accordingly जो भी सिचुएशन बनेगा मार्केट में उस हिसाब से हम अपनी ट्रेड करेंगे। तो चलिए let's get back to the thing जो हम रोज़ करते हैं। तो पहले हम डिस्कस कर लेते हैं अबाउट the latest news जो आज आई है मार्केट में। तो सबसे पहली न्यूज़ है मारुति सुजुकी के लिए। क्या एक अच्छी न्यूज़ आई है मारुति सुजुकी के लिए कि जो उनके मैनेजिंग डायरेक्टर हैं उन्होंने एक ऑफिशियल स्टेटमेंट रिलीज़ की है कि बाय 2025 इलेक्ट्रिक व्हीकल्स मारुति सुजुकी लॉन्च करने वाली है and that is a really good news for Maruti Suzuki. So जो भी इन्वेस्टेड है मारुति सुजुकी में, जस्ट स्टे इन्वेस्टेड, आपको बहुत अच्छा रिटर्न्स मिल सकते हैं उसमें। And also I D F C first bank ने हीरो इलेक्ट्रिक के साथ पार्टनर किया है फॉर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स फिनांसिंग के लिए। So that is also a very good news for I D F C first bank and इसमें भी आपको थोड़ा अपमूव दिख सकता है कुछ अभी रिसेंट टाइम्स के लिए। और चलिए अब देख लेते हैं टॉप गेनर्स और टॉप लूजर्स के बारे में। तो आज के टॉप गेनर्स थे Punjab National Bank, D L F, Coal India and Tata Motors. And top losers थे Power Financial Corporation, H B C L, Britannia and Nestle.
तो ये थे टॉप गेनर्स और टॉप लूजर्स आज के। तो चलिए अब डायरेक्ट हम देखते हैं nifty और banknifty के बारे में और आज कैसा परफॉर्म किया nifty और banknifty ने। So let's start directly with Nifty first. अब जो आज आप देखेंगे तो आज का मूव बहुत ज़्यादा अनएक्सपेक्टेड था और मेरे को बिल्कुल भी अंदेशा नहीं था कि आज इतना बड़ा गैप डाउन खुल सकता है, सॉरी गैप अप खुल सकता है nifty में, because जैसे हमने कल देखा था सेल ऑफ, इतना बड़ा सेल ऑफ के बाद आज 400 पॉइंट का गैप अप शायद हो सकता है कि ये प्रॉफिट बुकिंग हो और एफ आई एस ने थोड़ी बाइंग की हो, बट मैं बिल्कुल भी अभी बुलिश नहीं हूँ मार्केट में, because ऐसी कोई पॉजिटिव न्यूज़ है ही नहीं मार्केट में जो मार्केट को ऊपर लेके जाए अभी। तो अभी कुछ दिनों के लिए तो बिल्कुल भी मैं पॉजिटिव नहीं हूँ और मुझे लगता है मार्केट को अभी और ज़्यादा नीचे जाने की गुंजाइश है। तो अगर आप आज nifty के लिए देखें तो nifty 16,200 के आसपास कल क्लोज हुआ था और उसके बाद आज 400 अराउंड तीन सौ साढ़े तीन सौ पॉइंट का उसने गैप अप खुला मार्केट और उसके बाद फिर वहीं 100-150 पॉइंट के बीच में ही होवर करती रही पूरे दिन। उसने आज प्रीवियस डे का बोल सकते हैं एक हल्का सा रेसिस्टेंस लिया था, जो प्रीवियस डे हाई था उसका एक हल्का रेसिस्टेंस लिया और उसी के बीच में होवर करती रही पूरे दिन nifty आज। तो वेल आज मैंने तो ट्रेड नहीं किया क्योंकि एक तो न्यूज़ बहुत ज़्यादा थी और मैं यूजुअली फ्राइडेज़ को ट्रेड नहीं करता क्योंकि जैसा मैंने बताया है, मैं यूजुअली डायरेक्शनली ट्रेड करता हूँ जो मेरी ट्यूसडे, वेडनेसडे और थर्सडे की रहती है। तो फ्राइडे मैं यूजुअली अवॉइड करता हूँ बिकॉज ऑप्शन सेलर के लिए जो प्रीमियम्स हैं इतने ज़्यादा मेल्ट नहीं होते फ्राइडे को। तो आ, आ, अब देख लेते हैं लेवल्स जो आप कल के लिए, सॉरी मंडे के लिए देख सकते हैं। अब इसमें सबसे पहला लेवल तो 16,800 का ही आ जाता है बिकॉज 16,800 एक बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट था जो मार्केट ने कल गैप डाउन की वजह से वहाँ पे आई नहीं और उसके नीचे ही बहुत ज़्यादा क्लोज कर दिया। तो 16,800 अब एक बहुत इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस बन सकता है। और अगर आप ये देखें तो अगर 16,800 मार्केट तोड़ती है उसके बाद फिर 17,000 तक का इसमें गैप बचा है, अभी पेंडिंग है। तो अगर मार्केट 16,800 कल या सॉरी मंडे या बेशक तीन चार दिन के trading सेशन में तोड़ती है तो शायद nifty एक कोशिश कर सकती है अपना गैप फिल करने के लिए जो 17,000 तक का हो सकता है। लेकिन अभी भी मैं इसमें बुलिश नहीं बोल सकता मैं अपने आप को बिकॉज मार्केट में बहुत ज़्यादा नेगेटिव न्यूज़ है। और अगर 17,000 टूटता है तो फिर मैं देखूंगा फिर कि बुलिश के लिए अगर कुछ प्राइस एक्शन बन रहा है या मतलब कैसा मूवमेंट हो रहा है मार्केट में। तो ऊपर की तरफ तो 16,800 अभी एक इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस है, उसके बाद 17,000 आ जाता है इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस, उसके बाद आ जाता है 17,240 एंड देन 17,500। और अगर नीचे की तरफ आप देखें तो आज का लो जो अराउंड 16500 के आसपास कह सकते हैं, वो एक बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट बन सकता है अब, क्योंकि एक ये साइकोलॉजिकल सपोर्ट भी बन जाता है। और उसके अगर वो तोड़ता है तो 16400 मुझे अभी भी लगता है कि एक सपोर्ट ले सकता है मार्केट, क्योंकि कल बहुत हल्का सा सपोर्ट लिया था और उसने फिर तोड़ दी थी। क्योंकि पर लेकिन आप ये भी देखिए कि कल बहुत ज़्यादा नेगेटिव न्यूज़ थी, बट 16400 एक बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है और अगर सिक्सटीन सिक्सटीन फोर हंड्रेड टूटा तो फिर 16,000 तक भी nifty आ सकता है एंड सिचुएशन थोड़ी वर्स हो सकती है nifty के लिए। सो, ये थे nifty के लिए लेवल्स एंड अब हम देख लेते हैं banknifty के लेवल्स। तो banknifty में भी आज एक बहुत बड़ा गैप अप खुला था मार्केट, अराउंड सिक्स हंड्रेड पॉइंट्स आप बोल सकते हैं, six hundred six fifty seven hundred fifty के पॉइंट्स के आसपास का इसमें गैप अप खुला था मार्केट एंड उसके बाद वो कंटिन्यूसली ऊपर जाती चली गई एंड उसने जो रेसिस्टेंस लिया है वो है प्रीवियस डे का हाई। तो गाइस इसमें मैंने आपको बहुत बार बताया है कि प्रीवियस डे हाई और previous day low acts as a very good important very important resistance and support. तो जब भी मार्केट प्रीवियस डे हाई या लो पे आती है आपको थोड़ा कॉशियस रहना चाहिए, और लेकिन अगर आप थोड़े भी अलर्ट हैं तो आपको एक बहुत अच्छा ट्रेड मिल सकता है। तो आज आप देख सकते हैं प्रीवियस डे हाई के आसपास एक बहुत इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस लिया banknifty ने और फिर वहीं पे वो होवर करती रही। और इसमें भी मतलब एक गैप अप के अलावा मेरे को इतना ज़्यादा मूवमेंट लगा नहीं banknifty में भी। तो आ, ये था आज के लिए। और अगर हम लेवल्स अब देखें जो कल के लिए बन सकते हैं, अब अगर 36,700 मार्केट तोड़ती है तो banknifty में भी एक अब गैप पेंडिंग है, तो गैप आ जाता है 37,300 तक का। सो हो सकता है कि अगर nifty अपना गैप फिल करने की कोशिश कर रही है तो banknifty भी पूरी कोशिश कर सकता है ये गैप फिल करने के लिए, क्योंकि ये मैंने पहले भी बताया वीडियोस में कि अगर कोई भी मार, अगर मार्केट में कभी भी एक बहुत बड़ा गैप बन जाता है तो मार्केट सबसे पहले कोई भी मूवमेंट करने से पहले उस गैप को फिल करने की कोशिश करती है। तो अगर गैप है तो शायद वो गैप फिल हो सकता है, उसके बाद फिर मार्केट डिसाइड करेगी कि उसको वापस नीचे आना है या उसको फिर वापस ऊपर या उसको ऊपर की तरफ मूवमेंट ही करनी है। तो banknifty में 36,700 अगर टूटता है तो 37,300 तक का इसमें एक मूव आ सकता है, क्योंकि इसमें गैप है जो वो फिल कर सकता है। और उसके बाद बहुत इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस आ जाता है 37,800 का एंड उसके बाद ऑब्वियसली 38,500 का तो एक स्विंग हाई है जो बहुत इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस है। लेकिन अगर आप नीचे की तरफ देखेंगे तो 35,800 एक बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट बन जाता है अब, क्योंकि वो आज का एक लो है। और अगर 35,800 मार्केट तोड़ती है मंडे या आने वाले trading सेशंस में तो इसमें मैं थोड़ा और बेरिश हो सकता हूँ और मार्केट थोड़ी आ, और आपको नीचे की मूव दिखा सकती है। क्योंकि अगर <clears throat> आप देखें तो 35,800 के नीचे जो एक मुझे इंपॉर्टेंट सपोर्ट लग रहा है वो 34,000 का ही है। तो 34,000 से पहले मुझे कोई इसमें बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट नहीं लग रहा जहाँ पे मार्केट उसको रोक सकती है। तो इसीलिए अगर 35,800 तोड़ता है तो फिर 34,000 एक लेवल है जो आप देख सकते हैं आने वाले दिनों में, और उसके बाद फिर 33,300 भी एक बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट आ जाता है। सो, ये थे nifty और banknifty के लेवल्स जो आप मंडे के लिए एंड आने वाले trading सेशंस के लिए देख सकते हैं और उस हिसाब से आप अपना ट्रेड ले सकते हैं। So let's get directly to the stocks now. अब सो पहला स्टॉक है टाटा मोटर्स। अब टाटा मोटर्स में भी एक गैप पेंडिंग है और अगर मंडे के सेशन में फोर सिक्सटी के आसपास मार्क, अगर, अगर फाइव मिनट्स की कैंडल क्लोज करती है फोर सिक्सटी के ऊपर तो इसमें एक गैप फिल हो सकता है टाटा मोटर्स में एंड इसमें एक आपको हल्की सी बुलिश मूव दिख सकती है, बट बी रियली कॉशियस क्योंकि अगर सैटरडे या संडे में कोई ऐसी न्यूज़ आ गई तो फिर गैप अप या गैप डाउन में फिर ये लेवल्स का कोई इतना अहमियत रहता नहीं है। And second stock is Grasim Industries. इसमें एक नीचे की मूव आ सकती है अभी भी, और अगर 1560 के नीचे कोई भी 5 मिनट्स की कैंडल क्लोज होती है तो इसमें आप एक शॉर्ट पोजीशन बना सकते हैं और आपको 1520 तक का भी इसमें एक अच्छा टारगेट मिल सकता है। And the next stock is IOC, Indian Oil Corporation. इसमें भी एक, अगर आप आज देखेंगे तो इसमें बहुत अच्छा एक अपमूव दिखाया था, लेकिन फिर 20 EMA के आसपास इसने एक रेसिस्टेंस लिया और फिर ये नीचे आ गई वापस। और अगर, अगर ये 111 के नीचे आ, कोई भी कैंडल क्लोज होती है तो इसमें भी आप एक अच्छी शॉर्ट के लिए पोजीशन बना सकते हैं जिसमें आपको एक अच्छा टारगेट मिल सकता है। So this was the stocks for Monday. And guys, जो भी आप ट्रेड करेंगे तो आप वो प्लीज़ एक बार मार्केट के लेवल्स देख लीजिएगा और मार्केट की न्यूज़ देख लीजिएगा क्या आ रही है, बिकॉज, uh, यस, uh, हम यूजुअली प्राइस एक्शन पे ही ट्रेड करते हैं, लेकिन प्राइस एक्शन और जो सपोर्ट रेसिस्टेंस जो लेवल्स रहते हैं वो रिस्पेक्ट नहीं होते अगर मार्केट में बहुत ज़्यादा मेजर न्यूज़ भी आ जाती है। क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया था 16800 एक बहुत इंपॉर्टेंट, uh, सपोर्ट था और उसके बाद 16400 एक बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट था। तो मैं बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था nifty, <clears throat> nifty में 16400 तोड़ना, बिकॉज 16400 एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, लेकिन मार्केट की न्यूज़ की वजह से वो तोड़ा, लेकिन, अ, मुझे नहीं लगता इतनी आसानी से वो तोड़ता। तो इसलिए जो भी आप ट्रेड करें प्लीज़, अ, अगर इफ पॉसिबल थोड़ी क्वांटिटी साइज कम कर दीजिए, बिकॉज अगर आपको लगता है कि आप इतनी ज़्यादा फ्लक्चुएशन हैंडल नहीं कर पाएंगे एंड, uh, अगर आप बिगिनर हैं तो, uh, आप, आप ये भी कोशिश कर सकते हैं कि ट्रेड ना ही करें तो बेटर है, बिकॉज एक दो हफ्ता ट्रेड नहीं करेंगे so it is not going to give you any harm और आपका कैपिटल ही बचा रहेगा। So, uh, that's it for today and I hope you like my video and I will see you tomorrow then.